सब्सक्राइब करिए HiFi Study चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो अपडेट सबसे पहले पाने के लिए।
Hello friends, welcome back HiFi Study, changing the way of education. दोस्तों आज जो होगी हमारी मैथ की वीडियो, इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे अपने लघु गणक के लास्ट वीडियो को, यानी लास्ट टॉपिक होगा ये हमारा लघु गणक का, लास्ट क्लास होगी लघु गणक की। इसमें टोटल हम लोग 10 क्वेश्चनों को डिस्कस करेंगे। अगर अभी तक आपने इससे पहले वाली क्लासों को नहीं देखा है तो आपको चैनल पर जाकर इन क्लासों को देख लेना है जो इससे पहले अपलोड हुई हैं, क्योंकि वहाँ से आपका बेसिक बहुत ज़्यादा मजबूत होने वाला है, ठीक है ना। तो शुरुआत करेंगे क्वेश्चन से, लेकिन पहले जितने भी साथी हैं वीडियो को लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे और पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब अवश्य कर लेंगे। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन हमारा लिखा है कि यदि लॉग सोलह की पावर दो बराबर हो लॉग चौंसठ की पावर थ्री एक्स प्लस थ्री तो आपको x का मान बताना है। क्वेश्चन फिर से बता रहा हूँ, लिखा है लॉग सोलह की पावर टू इक्वल टू लॉग चौंसठ की पावर थ्री एक्स प्लस थ्री में x का मान बताओ। इसमें आपको x का मान बताना है, ठीक है ना। इससे पहले की क्लास में मैंने ऐसे क्वेश्चनों को डिस्कस किया था, आप कैसे कह सकते हो। देखिए हमने बताया था कि जब आपको यहाँ पर x का मान निकालना हो, ऐसे क्वेश्चनों में जब आपको x का मान निकालना हो तो आप बेस को इक्वल कर सकते हो, आप बेसों को इक्वल कर सकते हो। अगर बेस इक्वल होंगे तो हम पावरों को भी इक्वल कर सकते हैं, ये चीज़ आपको बेहद अच्छे तरीके से पता होगी, ठीक है ना। तो अगर हम इस क्वेश्चन को भाई लगाएंगे तो समझना ये लॉग हो जाएगा ऐसे। अब इस सोलह को मैं क्या कह सकता हूँ, मैं इस सोलह को, इस चौंसठ को दो के फॉर्म में तोड़ सकता हूँ, मैं दो के बेस में तोड़ सकता हूँ, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, यानी कि मैं यहाँ पर क्या कह सकता हूँ, सोलह को मैं सोलह को दो की पावर चार और इसकी पावर कितनी कह सकता हूँ, इसकी पावर मैं कह सकता हूँ टू। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखो ये हो जाएगा लॉग, अब मैं चौंसठ को दो के रूप में तोड़ूंगा तो दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूना बत्तीस दूना चौंसठ, दो की पावर कितनी आएगी, छः आएगी भाई, दो की पावर छः आएगी ना। अब देखो दो की पावर छः, या आप इसे नहीं समझ सकते हो तो आप अगर चौंसठ को दो के रूप में तोड़ोगे तो देखो दो तीन छः, दो दूनी चार, ये आ जाएगा सोलह दूना बत्तीस, ये आ जाएगा दो अट्ठी सोलह और ये आ जाएगा आपका दो चौके आठ, यहाँ आ जाएगा दो दूनी चार और दो एक कम दो। तो आप देखो दो की कितनी पावर आई हैं, गिन लीजिए one two three four five six, तो टू की पावर सिक्स। अब इसकी होल पावर कितनी है, थ्री एक्स प्लस के थ्री, तो इसकी होल पावर हम लोग लगा देंगे थ्री एक्स प्लस के थ्री। यहाँ तक अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो पूछ सकता है, ठीक है ना भाई। फिर से मैं बता रहा हूँ, इन प्रकार के क्वेश्चनों में सबसे पहले आपको बेस को बराबर करना है। अगर बेस आपके बराबर हो जाएंगे तो आप इन चीज़ों को आसानी से लगा सकते हो, ठीक है ना भाई। अब देखो यहाँ पर क्या करेंगे इन क्वेश्चनों में हम लॉग टू, अब एक फार्मूला मैंने आपको बताया था सर, कौन सा फार्मूला बताया था कि अगर a की पावर m की पावर n होती है, a की पावर m की पावर n होती है, तो पावरों का आपस में क्या हो जाता है, मल्टीप्लाई हो जाता है। तो यहाँ पर देखो a की पावर m की पावर n और यहाँ पर भी a की पावर m की पावर n, ऐसा कुछ लॉजिक लग रहा है कि नहीं लग रहा है? ये वाला कुछ लॉजिक इन दोनों में लग रहा है ना, तो बस ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा लॉग और ये टू और यहाँ पर इनका मल्टीप्लाई हो जाएगा चार दूनी आठ, यानी दो की पावर कितनी आ जाएगी, आठ आ जाएगी, चार दूनी आठ। ये बात क्लियर। अब यहाँ पर देखो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका लॉग। अब यहाँ पर टू और यहाँ से हम लोग गुणा करा लेंगे, ये हमारा टू तो बेस ही रहेगा, छः त्रिक हो जाएगा अट्ठारह, ये अट्ठारह एक्स आ गया और प्लस के छः त्रिक कितना हो गया अट्ठारह। बात इतनी क्लियर है। अब देखो ये बेस, ये बेस, ये हमारा बेस ही तो होता है, ये दोनों बेस बराबर है। जब बेस बराबर है तो पावरें भी आपस में क्या होंगी, बराबर होंगी। या हम लॉग टू से लॉग टू को काट भी सकते हैं। तो बचा क्या हमारा, ये बचा आठ बराबर के अट्ठारह एक्स और प्लस के अट्ठारह, यही तो बचा ना भाई। ये प्लस में इधर आएगा माइनस में, तो ये हो जाएगा आठ माइनस के अट्ठारह बराबर के आपका हो जाएगा अट्ठारह एक्स। एक्स की वैल्यू निकालना है, अगर अट्ठारह से आठ जाएगा तो माइनस का दस बच जाएगा, क्योंकि माइनस का अट्ठारह बड़ा था इसलिए माइनस का दस, और ये अट्ठारह गुणे में तो इधर आएगा बटे में, ये हो गया अट्ठारह, यानी एक्स बराबर आ गया माइनस के दस बटे अट्ठारह। इसको आप और भी छोटा कर सकते हो, दो से काटोगे तो दो पंची दस, दो नवा अट्ठारह, तो आंसर आ जाएगा माइनस के पाँच बटे आठ, यानी x की वैल्यू कितनी आ जाएगी माइनस के पाँच बटे आठ। यही आपके क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। x की वैल्यू आ गई माइनस के पाँच बटे आठ। तो I hope आपका भी इतना आंसर आया होगा। फिर से एक बार बताए रहें, अगर इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे तो इन क्वेश्चनों में आपको बेस को बराबर करना है। बेस बराबर हो जाएंगे तो ये पावर आपस में बराबर हो जाएंगी, क्योंकि यहाँ पर पावर के ऊपर पावर लगी इसलिए मैंने ए की पावर एम की पावर एन लगा के इनका मल्टीप्लाई करा लिया, और यहाँ पर आ गया एट बराबर अट्ठारह एक्स प्लस के अट्ठारह, तो यहाँ से हमारा आंसर आ गया एक्स की पावर माइनस के पाँच बटे का आठ, ठीक है ना भाई। तो क्लियर है यहाँ तक की बात। चलिए नोट कर लीजिए, फिर अगले क्वेश्चन पर पहुँचते हैं, क्वेश्चन नंबर टू पर। क्वेश्चन नंबर टू पर पहुँचते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा टू क्या कह रहा है, ठीक है ना भाई। ये बात बिल्कुल क्लियर हो गई है। चलो देखिए, आज ये आपकी लास्ट क्लास होगी लघुगणक की। तो अगर अभी तक आपने लघुगणक को नहीं सीखा है तो आप चीज़ों को आसानी से सीख सकते हो। इसके लिए आपको इसकी पहली वीडियो और दूसरी वीडियो बहुत ज़रूरी है देखना। अगर आप उन चीज़ों को समझ गए तो आपको ये सभी चीज़ें आसानी से समझ में आएंगी, ठीक है ना भाई। चलो देखो अगला क्वेश्चन हमारा है question number two. Question number two हमारा क्या कह रहा है वो चीज़ समझिए। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है लॉग सोलह का मान बताओ। ये क्वेश्चन है आपका, कहा गया लॉग सोलह का मान बताओ, लॉग सोलह का मान बताओ, मान बताओ। इस क्वेश्चन को लगा के इसका आंसर आप जल्दी से बताइए, इसका आंसर आप जल्दी से बताइए, लॉग सोलह का मान क्या हो जाएगा, ठीक है ना भाई, जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या आ जाएगा। देखिए कुछ नहीं है, बस आप चीज़ों को रिलेट करिए बस। देखिए क्या आप लॉग सोलह की वैल्यू याद कर सकते हो? बोलो टेबल तो होती है, मैंने बताया था टेबल होती है, लेकिन क्या आप याद कर सकते हो सर? नहीं याद कर सकते। तो हम इसको सर क्या कह सकते हैं, इसको मैं कह सकता हूँ लॉग सोलह को मैं क्या कह सकता हूँ, आठ मल्टीप्लाई टू, यानी मैं सोलह को आठ गुणे दो कह सकता हूँ, आठ गुणे दो आठ दूनी सोलह। और यहाँ पर अब कौन सा फार्मूला काम करेगा सर? यहाँ पर फार्मूला काम करेगा कि लॉग एम मल्टीप्लाई एन अगर होता है तो वहाँ पर हो जाता है लॉग एम प्लस के लॉग एन, यही तो हो जाता है, यहाँ पर भी हो जाएगा। यानी इसको हम कह सकते हैं लॉग एट और प्लस के क्या कह सकते हैं लॉग का टू, यही तो कह सकते हैं भाई, बोलो यही तो कह सकते हैं। अब हमको लॉग टू की तो वैल्यू पता है, लॉग टू की तो वैल्यू पता है, लेकिन लॉग एट की वैल्यू नहीं पता है। अगर पता है तो बहुत बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं पता है तो हम पता करेंगे कैसे। लॉग एट को मैं क्या कह सकता हूँ, दो दूनी चार दूनी आठ, मैं लॉग एट को दो की पावर थ्री कह सकता हूँ भाई, लॉग एट को दो की पावर थ्री कह सकता हूँ कि नहीं कह सकता हूँ? कह सकता हूँ सर, बिल्कुल कह सकता हूँ। और यहाँ प्लस में क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका लॉग का टू, लॉग का टू आ जाएगा। अब लॉग टू लॉग टू इसकी वैल्यू रख देंगे, ये थ्री कहाँ आया, आगे ट्रांसफर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा थ्री और मल्टीप्लाई लॉग का आ जाएगा टू और प्लस में आपका आ जाएगा लॉग का टू, यही तो भाई आ जाएगा। अब ये हो जाएगा आपका तीन और गुणे लॉग टू की वैल्यू कितनी होती है, इसकी होती है दशमलव तीन जीरो एक जीरो प्लस लॉग टू की वैल्यू दशमलव तीन जीरो एक जीरो, यही तो होती है ना। अब यहाँ गुणा कराएंगे, तीस तिया नब्बे, दस तिया तीस, दशमलव नौ जीरो तीन जीरो प्लस कर लेंगे कितना, दशमलव तीन जीरो एक जीरो, तो ऐड करिए कितना आंसर आएगा, जीरो तो जीरो हो गया, तीन एक चार हो गया, ये जीरो ये जीरो हो गया, नौ एक दस दो बारह हो गया, बारह के दो एक इधर आ जाएगा, तो एक दशमलव दो जीरो चार जीरो आपका क्या आएगा, आंसर आएगा, एक दशमलव दो जीरो चार जीरो आपका आंसर आएगा। देखो समझो यहाँ पर हुआ दोस्तों क्या है, वो चीज़ समझ कर चलना है आपको, ठीक है ना। हमने बताया था, देखो हमने बताया था अगर यहाँ पर किसी का मान बताना है तो सबसे पहले तो हम देखेंगे क्या मैं इसको बेस दस के रूप में तोड़ सकता हूँ। अगर मैं बेस दस के रूप में तोड़ लेता तो मैं इसको बेहद आसानी से लगा सकता था, ठीक है ना। लेकिन मैं दस, इसको मैं दस के रूप में नहीं तोड़ सकता हूँ भाई। कोई ऐसा मल्टीपल होगा ही नहीं कि 10 का उससे गुणा करें और 16 आए, ये तो सर होगा नहीं, क्योंकि 10 का अगर 1 से गुणा करेंगे तो 10 हो जाएगा और 10 का अगर 2 से गुणा करेंगे तो 20 हो जाएगा। तो 10 और 20 के बीच में 16 पड़ा ना, तो ये 10 के रूप में तो तोड़ा ही नहीं जा सकता। सो मैंने इसको 8 और 2 के रूप में तोड़ लिया। अब लाग 2 की वैल्यू पता थी, हमने रख दिया सीधा दशमलव तीन जीरो एक जीरो। लाग 8 की वैल्यू नहीं पता था तो 2 की पावर 3 कह दिया, 3 आगे आ गया। लॉग 2 की वैल्यू रख दिया दशमलव तीन जीरो एक जीरो, तीन से मल्टीप्लाई दशमलव नौ जीरो तीन जीरो, प्लस कर दिया दशमलव तीन जीरो एक जीरो, तो आंसर आ गया एक दशमलव दो जीरो चार जीरो, ठीक है ना। अगला बेस 10 वाला मैं अभी आपको बता रहा हूँ, बस जस्ट इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन वही ही होगा, तो जल्दी से नोट कर लीजिए। फिर नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे, ठीक है ना भाई। यहाँ तक की बात आपको समझ में आई कि नहीं आई है? देखिए एंटी लॉग आपका रह जाएगा, एंटी लॉग जिसमें वो होंगे हमारे कंपाउंड इंटरेस्ट वाले क्वेश्चन, ठीक है ना। वो मैं आपको जब एक्सपेक्टेड पेपर कराऊंगा तब उसमें आपको बताऊंगा। पहले आप यहाँ पर इतना ही समझिए, ये मत समझना कि सर एंटी लॉग जो है वो रह गया है, उसमें थोड़ा सा चीज़ें सब यही रहेंगी, बस वहाँ पर थोड़ा सा एंटी लॉग आपको बताना पड़ेगा, वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन जब एक्सपेक्टेड पेपर कराऊंगा तब मैं वो चीज़ें आपको बताऊंगा, ठीक है ना भाई। देखो अब question number three, question number three है हमारा लॉग ट्वेंटी का मान बताओ, लॉग ट्वेंटी का मान बताओ, ट्वेंटी का मान बताओ। इस क्वेश्चन को लगाओ, इस क्वेश्चन को लगाओ। देखिए अब यहाँ पर एक बात दिमाग में याद रख के चलना कि अगर आप इसको बेस टेन के रूप में तोड़ सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, तो आंसर तुरंत का तुरंत आएगा। लेकिन अगर आप इसको बेस टेन के रूप में नहीं तोड़ोगे तो आंसर तो सेम ही आएगा, लेकिन बस थोड़ा सा दो चार स्टेप वहाँ पर एक्स्ट्रा लगने वाले हैं, ठीक है ना भाई। देखो हम इसको अगर सॉल्व करेंगे तो लॉग बीस को मैं क्या कह सकता हूँ, लॉग बीस को मैं क्या कह सकता हूँ, मैं इसको कह सकता हूँ लॉग दस गुणे दो कह सकता हूँ, लॉग दस गुणे दो। अब देखो सर ये यहाँ पर कौन सा फार्मूला, m मल्टीप्लाई एन यानी लॉग एम प्लस का लॉग एन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका लॉग टेन और ये प्लस में आपका आ जाएगा लॉग टू, यही तो हो जाएगा। एक बात बताओ, जहाँ पर बेस कुछ नहीं होता सर वहाँ पर बेस कितना मानते हैं? हाँ बोलो जल्दी से बोलो, बेस कितना मानते हैं? टेन ही मानते हैं ना। तो जब टेन बेस मान लोगे अपने आप से, यहाँ पर टेन बेस मान लीजिए, अपने आप से टेन बेस मान लीजिए, तो जब बेस और पावर इक्वल होती है तो उसका मान कितना होता है, एक मान होता है। और प्लस लॉग टू की वैल्यू कितनी होती है, दशमलव तीन जीरो एक जीरो, तो आंसर कितना आएगा, one point three zero one zero आपका आंसर आएगा।
One point three zero one zero आपका क्या आएगा, आंसर आएगा। बात क्लियर है? ये बेस हंड्रेड वाली बात दिमाग में याद रखना, ठीक है ना। बेस जहाँ कुछ नहीं होगा, अगर हमको ज़रूरत है बेस की तो हम बेस हंड्रेड वहाँ पर मान सकते हैं, ऐसा आपके बुक में एकदम अच्छे से प्रदर्शित किया गया है, ठीक है ना भाई। अब देखो, अगर कुछ साथियों के दिमाग में एक डाउट आ रहा होगा कि सर आपने यहाँ पर दस और दो के रूप में तोड़ा, क्या पाँच और चार के रूप में तोड़कर हम इसका आंसर ला सकते थे? बिल्कुल दोस्तों ला सकते थे। देखो कैसे, अगर मैं यहीं पर तोड़ता, मैं इसी लॉग दस को बीस को मैं तोड़ता पाँच चौके बीस, यही करता ना, बोलो करता कि नहीं करता? तो ये हमारा क्या आंसर आता, यहाँ आ जाता भाई लॉग फाइव और प्लस के आपका आ जाता लॉग फोर, लॉग फाइव प्लस के लॉग फोर। वैसे मैंने फोर और फाइव की वैल्यू आपको याद कराई, बट अगर नहीं याद है तो आप यहाँ से निकाल भी सकते हो। भाई फाइव की हमको तो याद है, क्या होती है, दशमलव छः नौ नौ, दशमलव छः नौ नौ होती तो है दशमलव छः नौ आठ नौ, लेकिन दशमलव छः नौ नौ हम लोग यहाँ पर लिखने वाले हैं। प्लस लॉग, इसको मैं क्या कह सकता हूँ, लॉग फोर को टू की पावर टू कह सकता हूँ। अब टू ये हमारा आगे आ जाएगा, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पर हो जाएगा दशमलव छः नौ नौ प्लस टू, अब लॉग टू बचा, लॉग टू की वैल्यू रखेंगे दशमलव तीन जीरो एक जीरो, दशमलव तीन जीरो एक जीरो। तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा दशमलव छः नौ नौ और प्लस के इसका मल्टीप्लाई कराओगे तो दशमलव तीस दुन्नी हो जाएगा आपका साठ, ये आ जाएगा साठ और दस दुन्नी आ जाएगा बीस, साठ बीस। अब इसको आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। अगर दोस्तों इसको आप ऐड करोगे तो देखो क्या आ जाएगा आंसर, ये आ जाएगा आपका जीरो, ये आ जाएगा जीरो और यहाँ नौ दो ग्यारह के आपका एक आ जाएगा, कैरी कितना आया एक आया, और यहाँ नौ एक दस के जीरो, कैरी कितना आया एक आया, छः छः बारह एक कितना आ गया तेरह आ गया। तो दशमलव कितने अंक, चार अंक पहले लगा है तो चार अंक पहले, एक दशमलव तीन जीरो एक जीरो आपका क्या आएगा आंसर आएगा। तो बोलो दोस्तों आप कंपेरिजन कर सकते हो यहाँ पर, दोनों आंसर सेम है कि नहीं सेम है? भाई बोलो दोनों आंसर सेम है कि नहीं सेम है? तो अगर कोई भी संशय आपके दिमाग में रह जाता है, कोई भी डाउट रह जाता है, तो डाउट आप हर एक क्लियर कर सकते हो। चाहे आप पाँच मल्टीपल चार के रूप में तोड़ो, चाहे आप दस मल्टीप्लाई एक के रूप में तोड़ो, आंसर सेम ही आने वाला है। बस अगर आप देखोगे पहले मैं बेस हंड्रेड को मानकर तोड़ सकता हूँ तो चीज़ें आपको बेहद आसानी से समझ में आएंगी और आपके कुछ स्टेप और कुछ मल्टीप्लाई करना भी आपको छुटकारा मिल जाएगा, ठीक है ना। तो आप क्या कर सकते हो वो चीज़ आपके ऊपर डिपेंड करता है। दोनों तरीके आपको बताए गए हैं तो आप कुछ भी लगा सकते हो, ठीक है ना। तो लॉग ये तीन नंबर का आंसर कितना आएगा एक दशमलव तीन जीरो एक जीरो। अब चलिए बढ़ेंगे अपने क्वेश्चन नंबर चार पर। अब बढ़ेंगे अपने क्वेश्चन नंबर चार पर, देखेंगे क्वेश्चन नंबर चार हमारा क्या कहता है, उसकी भी भावनाएं क्या कह रही हैं हम लोग समझते हैं, ठीक है ना भाई।
यहाँ तक की बात बिल्कुल क्लियर समझ में आई है आप लोगों को, कोई दिक्कत तो होने वाली है नहीं भाई। अगर आप कितने का भी मान कह देगा अब आप लोग निकाल लोगे ना, निकाल लोगे भाई। कल एक होमवर्क भी दिया था तो उसका आंसर सभी ने निकाला था, कितना आया था वो बहुत इजी क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या कह रहा है, वो चीज़ समझते हैं, ठीक है ना भाई। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा हो जाएगा फोर। क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है लॉग, ये है लॉग थ्री की पावर एक्स माइनस के टू इज इक्वल टू आपका है लॉग इक्यासी, लॉग इक्यासी। इसको लगाओ, इसको लगाओ, यहाँ पर आपको x का मान बताना है, आपको यहाँ पर इस x का मान बताना है, x, x का मान कितना आएगा, ठीक है ना भाई। टोटल मैं आपको 10 क्वेश्चन कराऊंगा, तो दसों क्वेश्चन को आपको अच्छे से नोट करना है और याद रखना। अगर आपने एक लघु गणक के तीनों क्लासों को अटेंड किया है तो आपका कोई भी क्वेश्चन पेपर में इससे आउट नहीं होगा। बताने को तो मैं एंटी लॉग भी बताऊंगा, लेकिन एंटी लॉग पेपर में बहुत कम ही पूछता है, क्योंकि एंटी लॉग और कंपाउंड इंटरेस्ट कुछ रिलेट करते हैं। यहाँ पर केवल एंटी लॉग आ जाता है, वहाँ पर आपका कंपाउंड इंटरेस्ट ही होता है। तो आप वहाँ से क्वेश्चन बहुत कम बनेगा, क्योंकि कंपाउंड इंटरेस्ट से क्वेश्चन बनने वाला है तो एंटी लॉग से तो बनेगा ही नहीं, ठीक है ना। अगर बनेगा फिर भी तो एक्सपेक्टेड पेपर में आपको सब कुछ बता दूंगा, ठीक है ना भाई। देखो अब सर यहाँ पर मैं क्या कह सकता हूँ, मैं सर पहले बेस को बराबर करूँगा। यहाँ पर लॉग थ्री की पावर एक्स माइनस के टू बराबर लॉग इक्यासी को मैं क्या कह सकता हूँ, तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस या इक्यासी, तीन की पावर चार कह सकता हूँ। मैंने बताया था अगर x का मान निकालना आएगा तो बेस तो समान होंगे ही होंगे, हर कंडीशन में बेस समान होंगे। अब जब बेस समान है तो इनको क्रॉस कर दीजिए, छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, ये पावरें भी बराबर होगी। x माइनस के टू बराबर के फोर, तो x बराबर के फोर और ये माइनस से उधर जाएगा प्लस में तो टू हो जाएगा, x बराबर के छः आपका आंसर आ जाएगा। तो जितने भी साथियों का आंसर छः आ रहा था वो बिल्कुल राइट है, यानी छः आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। छः आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना भाई। तो उम्मीद करते हैं आप इस तरह के क्वेश्चनों को लगा लोगे, कोई भी क्वेश्चन दे दे आप आसानी से लगा लोगे। हम आज की वीडियो में कुछ एक टाइप अलग से सीखने वाले हैं, नेक्स्ट टाइप होगा हमारा, तो वो टाइप इंपॉर्टेंट है, बन सकता है आपके पेपर में, तो इसीलिए मैं उन टाइप को भी आपको बताऊंगा, ठीक है ना भाई। इन क्वेश्चनों को नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन नंबर जो होगा वो होगा क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर कौन सा होगा सर, पाँच होगा, ठीक है ना भाई। यहाँ तक की बात बिल्कुल क्लियर समझ में आई है कि नहीं आई है? देखो अब क्वेश्चन नंबर पाँच समझिए। क्वेश्चन नंबर पाँच, इसको जरा अच्छे से आपको समझना है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर पाँच है आपका लॉग टू, लॉग टू ब्रैकेट के अंदर आपका दिया है लॉग टू लॉग टू, उसके बाद आपका दिया है भाई लॉग फाइव, ये है लॉग, लॉग कितना है भाई फाइव, लॉग फाइव की पावर 625 की पावर 625। इसका आपको जवाब बताना है। इसका हल करोगे तो इसके बराबर कितना आएगा वो आपको बताना है। तो जल्दी से लगाइए कितना आंसर आएगा वो आपको बताना। आप कुछ यहाँ से लॉजिक आपको समझ में आ रहा होगा, अगर नहीं आ रहा है तो समझो यहाँ पर लॉजिक होगा क्या। इस क्वेश्चन का कोई भी कंसेप्ट नहीं होता है, इस क्वेश्चन को हम क्वेश्चन के थ्रू ही समझ सकते हैं, ठीक है ना। तो इसका कोई कंसेप्ट नहीं होता कि पहले आपको ये कंसेप्ट बताया जाए उसके बाद आपको इस क्वेश्चन को लगाया जाए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला। आपको पहले क्वेश्चन ही बताया जाएगा, क्वेश्चन में संपूर्ण कंसेप्ट समाया हुआ है, पूरा कंसेप्ट क्वेश्चन में ही है, ये कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है ना भाई। तो इस क्वेश्चन को हम कैसे लगाएंगे, देखो सर एक बात बताओ जरा हमें, सर यहाँ पर मैंने देखा कि 625 है, 625 है, हम इसको पावर में कन्वर्ट करेंगे। तो जरा देखो यहाँ पर मैं लिखता हूँ, देखो समझना, फिर से बताऊंगा लेकिन इस बार समझना। लॉग टू ये हो जाएगा मेरा लॉग टू और यहाँ पर आपका हो जाएगा लॉग। अब देखो ये फाइव मेरा था, लेकिन मैं 625 को क्या कह सकता हूँ, पाँच पंजे पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस पंचे छः सौ पच्चीस। यहाँ मैं पाँच की पावर सर चार कह सकता हूँ। बोलो सर पाँच की पावर चार कह सकता हूँ। अगर आपको इतने में कोई दिक्कत लग रही हो तो आप बता सकते हो, इतने में कोई दिक्कत लग रही हो तो आप बता सकते हो, नहीं। अब देखो ये चार, अब जब ऐसा क्वेश्चन आएगा तो क्या करेंगे, ऐसा क्वेश्चन आएगा तो बेस इक्वल ही होते हैं दोस्तों, बेस इक्वल ही होते हैं। ये चार ट्रांसफ़र हो जाएगा इसकी पावर में आ जाएगा, ये चार ट्रांसफ़र हो जाएगा इसकी पावर में आ जाएगा। तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा लॉग टू, ये आपका हो जाएगा लॉग टू, लॉग टू, और ये चार यहाँ से आएगा तो इसकी पावर चार में बन जाएगा। और यहाँ पर बचा क्या, लॉग फाइव लॉग फाइव, और इसका मान कितना होता है, लॉग फाइव और लॉग फाइव, ये इसका मान कितना होता है, इसका मान एक होता है। कैसे सर होता है, मैंने बताया था कि अगर लॉग टेन लॉग टेन आएगा तो इसका मान एक, मतलब कि पावर और बेसेस इक्वल होंगे तो उनका मान एक, तो इनका मान एक आ गया। यहाँ पर कोई चिन्ह नहीं तो आप मल्टीप्लाई का चिन्ह भी लगा सकते हो, ठीक बात ना। अब देखो सर क्या करेंगे, जैसे कंडीशन यहाँ अप्लाई किए हैं वैसे कंडीशन यहाँ भी अप्लाई करेंगे। कैसे सर, यहाँ पर हमारा आ जाएगा लॉग का टू, ये मैंने ब्रैकेट लगा लिया, ये आ गया मेरा लॉग का टू। अब मैं चार को क्या कह सकता हूँ, दो की पावर दो, मैं दो की पावर दो कह सकता हूँ कि नहीं कह सकता हूँ, मैं दो की पावर दो। अब यहाँ पर देखो ये पावर आगे आई थी तो यहाँ पर ये पावर आगे आ जाएगी, और दो दो पाँच पाँच एक दो दो, तो इसका मान भी एक आ जाएगा, यानी ये आपका मान एक आ जाएगा। मल्टीप्लाई या एक, यह भी आप यहाँ पर यहाँ वाला यह भी एक लिख सकते हो, यह भी एक लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, एक का कितनी भी बार मल्टीप्लाई कराओ एक ही आने वाला। तो यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका लॉग टू और लॉग टू। अब आंखों ही आंखों में देखकर बताओ इसका आंसर क्या आएगा, आंखों ही आंखों में देखकर बताओ इसका आंसर क्या आएगा। Sir base power equal, sir base power equal मतलब वन मल्टीप्लाई वन मल्टीप्लाई वन, ये एक हो गया, ये एक हो गया, इसका मान एक हो गया, तो आंसर कितना आ गया सर, आंसर एक आ गया। One is the right answer. एक क्या आएगा मेरा, बिल्कुल सही जवाब आएगा। एक क्या आएगा मेरा, बिल्कुल सही जवाब आएगा। देखिए मैंने प्रत्येक स्थानों पर जैसे मैंने यहाँ पर बनाया है वैसे आप बनाकर अपने नोट्स में लिखना, ताकि जब आप नोट्स का रिवीजन करो तो आपको चीज़ें समझ में आए कि अगर ऐसा क्वेश्चन आएगा तो हम क्या लगाएंगे। अगर समझ में नहीं आया है तो अभी ऐसा ही क्वेश्चन और कराऊंगा, एक और कराऊंगा, ताकि आपका कंसेप्ट पूरा क्लियर हो जाए, ठीक है ना। फिर से समझ लेते हैं, था लॉग टू ब्रैकेट में लॉग टू, फिर छोटे ब्रैकेट में लॉग फाइव की पावर 625। मैंने 625 को 5 की पावर 4 करा, 4 आगे आ गया, 5 5 का मान 1, अब 4 यहाँ आ गया तो 2 की पावर 2 इसका मान 1, तो 1 1 हो गया, 2 2 इसका मान 1 हो गया, तो 1 गुणे 1 गुणे 1 चाहे जितनी बार हो एक ही आएगा, ठीक है ना भाई। बोलो यहाँ तक की बात समझ में आई, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स, वो भी बिल्कुल इसी ही प्रकार का होगा, वो भी बिल्कुल इसी ही प्रकार का होगा, ठीक है ना भाई। चलो अब देखो यही चीज आपका एक रिवर्स ऑर्डर में काम करेगा। ये तो आपका पहला कंसेप्ट हुआ, अब यही चीज एक रिवर्स ऑर्डर में काम करेगा, वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है ना भाई। ये क्वेश्चन नंबर फाइव आपके समझ में आया कि नहीं आया, ये चीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताओ। देखिए ये लॉगरिथम चैप्टर हम जानते हैं सभी को थोड़ा बहुत डिफिकल्ट लग रहा होगा, जो पहली बार पढ़ रहे हैं तो उनको ये चीज़ें थोड़ा सा टफ लग रही होंगी, क्योंकि ये फर्स्ट ईयर इंटर में आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है ना। तो बस बने रहना अंत तक, अभी पांच क्वेश्चन और भी होंगे तो बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा क्लास में, बस बने रहना है क्लास में और कुछ नहीं। अगला क्वेश्चन है हमारा लॉग टू, बिल्कुल सेम डिट्टो ऐसे क्वेश्चन है, बस कंसेप्ट का फर्क है। लॉग टू और यहाँ हो जाएगा मेरा लॉग का थ्री, ये आ गया लॉग थ्री, और यहाँ आ गया आपका ब्रैकेट में लॉग टू, इसकी पावर एक्स, ये बराबर, सभी ब्रैकेट आपके बंद हो गए, बराबर है आपका एक में एक्स का मान बताओ, x का मान बताओ, मान कितना होगा वो आपको बताना है। देखिए दोस्तों, इससे पहले वाले क्वेश्चन में हम पावर को पावर के रूप में ट्रांसफ़र करते थे, पावर को पावर के रूप में ट्रांसफ़र करते थे, लेकिन इस कंडीशन में क्या करेंगे, क्योंकि हमको यहाँ पर एक का मान, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क था, इसका मान बताना था, बट दिस सिचुएशन, इस सिचुएशन में मेरे को x का मान बताना है। तो अब हम क्या करेंगे, अब सर हम बेस को ट्रांसफ़र करेंगे, अब हम बेस को ट्रांसफ़र करेंगे, और जब बेस को ट्रांसफ़र करेंगे तो यहाँ जो होगा वो इसकी पावर में पहुँच जाएगा। देखो अगर मैं इस क्वेश्चन को लिखता हूँ, समझना समझना इसको, यहाँ पर हम कह देंगे ये हो जाएगा लॉग टू, एक बार क्वेश्चन को लिखते हैं, ठीक है ना, ये हो जाएगा लॉग थ्री, ये छोटे ब्रैकेट में हो जाएगा आपका लॉग टू की पावर एक्स, ये ब्रैकेट बंद बराबर का एक। अब देखो, अब हम इधर से सॉल्व करेंगे। इससे पहले वाले क्वेश्चन में हम इधर से सॉल्व करते आए थे, वो भी पावरों को ऊपर से करते हुए आए थे। अब हम बेसिस को इधर बढ़ाएंगे और हमारा बेस जाएगा तो बेस में ही रहेगा, जैसे पावर पावर में आई थी वैसे बेस बेस में जाएगा। समझना, मैंने बोला जैसे पावर पावर में आई थी वैसे बेस बेस में जाएगा। तो ये हमारा दो जाएगा तो यहाँ पर इसका बेस बन जाएगा, इसका बेस बन जाएगा, बनेगा ना, बोलो बनेगा कि नहीं बनेगा। तो ये चीज़ मैं साफ किए दे रहा हूँ, ये आप ऐसे ही समझ जाओगे, ये ऐसे ही, ये दो जाएगा हमारा कहाँ, तो दो हमारा यहाँ पर पहुँच जाएगा बेस के रूप में। तो ये हमारा यहाँ क्या बचा, यहाँ भाई ये अब ये बचा, देखो लॉग थ्री बचा और ब्रैकेट में क्या बचा आपका लॉग टू की पावर एक्स बचा, यही तो बचा ना। और यहाँ ये दो आ गया तो दो की पावर एक, इसका मतलब केवल दो ही तो बचा। आप दो की पावर एक कहोगे तो इसका मतलब दो ही तो बचा। अब ये तीन हमारा ट्रांसफ़र होगा, अब तीन यहाँ चला जाएगा तो तीन की पावर दो हो जाएगा। तो ये आपका यहाँ बचा कितना, ये बचा आपका लॉग टू और इसकी पावर बच गई एक्स बराबर तीन गया तो तीन की पावर कितना आ गया, दो आ गया, तीन की पावर दो आ गया। तो दोस्तों यहाँ देखो, ये आपका यहाँ पर x का मान बताना था, x का मान एक तीन की पावर दो का मतलब कितना, नौ, तीन की पावर दो का मतलब नौ, और यहाँ पर लॉग टू, ये टू उधर चला जाएगा तो x बचा इधर, x बराबर दो की पावर नौ आपका आंसर, दो की पावर नौ आपका आंसर। या आप अगर संख्याओं में आंसर देना चाहते हो तो आप सीधे दो को नौ बार लिख लोगे, दो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ, इनका मल्टीप्लाई करा लोगे, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूना बत्तीस दूना चौंसठ दूना एक सौ अट्ठाईस दूना दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन दूना जितना भी होगा पाँच सौ बारह, वो ये आपका समथिंग में आंसर होगा, ठीक है ना। कितना भी हो आप मल्टीप्लाई करा सकते हो, अदरवाइज आप दो की पावर अगर नौ भी लिख दोगे तो यह भी आपका आंसर आ जाएगा और ये करेक्ट भी माना जाएगा, क्योंकि एग्जामिनर भी जानता है कि दो की पावर नौ का मल्टीप्लाई करने में ही एक डेढ़ मिनट लग जाएंगे, ठीक है ना।
तो देखो इस क्वेश्चन से थोड़ा सा समझिए, क्या अभी एक क्वेश्चन ऐसा और भी है कि सर अगर हम पावर को इधर ट्रांसफ़र करेंगे, पावर को एक ही पद में बात बता रहे हैं, एक ही तरफ बात बता रहे हैं, चाहे लेफ्ट साइड हो चाहे राइट साइड हो, अगर हम पावर को इधर बढ़ाएंगे तो वो पावर में ही आएगा, अगर हम बेस को उधर ले जाएंगे तो वो बेस में ही जाएगा। बेस वाला क्वेश्चन ये रहा, पावर वाला क्वेश्चन इससे पहले रहा, दोनों की आप कंपेरिजन कर लेना, दोनों की तुलना कर लेना, आपका कोई भी डाउट है वो सारा डाउट खत्म हो जाएगा, ठीक है ना, वो सारा डाउट आपका यहीं पर एंड हो जाएगा। तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। नेक्स्ट सेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, तब तक इसको आप लोग नोट कर लीजिए, ठीक है ना भाई, तब तक आप लोग इसको नोट कर लीजिए। यहाँ तक की बात में किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है भाई? यहाँ तक आपको चीज़ें समझ में आई है ना? अगला क्वेश्चन नंबर हमारा जो हो जाएगा वो हो जाएगा सेवन। देखिए जितना टफ बन सकता है आपके एग्जाम में उतना टफ क्वेश्चन आपका कराया जा रहा है। और अब आप आज इस लेगोरिथम के चैप्टर को देखना, फिर आप अपने बुक को उठा के कोई भी क्वेश्चन बनाना, अगर नहीं बनेगा तो कहना, एंटी लॉग को छोड़कर, ठीक है ना, एंटी लॉग को छोड़कर अगर लॉग का कोई भी क्वेश्चन नहीं बनेगा तो आप हमसे कहना कि सर ये क्वेश्चन हमसे नहीं बन रहा है, ठीक है ना भाई। देखो अब अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आप सभी लोग आंसर दोगे, ठीक है ना, इसमें थोड़ा सा आप चीज़ को और समझोगे। Question number seven, question number seven है हमारा लॉग टेन, लॉग टेन और ये हो गया हमारा लॉग टू, लॉग टू, उसके बाद है लॉग फोर की पावर एक्स, ब्रैकेट में लॉग फोर की पावर एक्स, ये बंद बराबर जीरो, एक्स का मान बताओ, एक्स का मान बताओ, एक्स का क्या बताना, मान बताना है, ठीक है ना। देखो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ से सीखोगे, और ये चीज़ मैंने आपको घातांक वाले चैप्टर में भी बताई थी, इस चीज़ को मैंने घातांक वाले चैप्टर में भी आपको बताया था, वो क्या बताया था वो मैं अभी यहाँ पर डिस्कस करूँगा, ठीक है ना, वो मैं अभी यहाँ पर डिस्कस करूँगा। देखो जैसे मैंने कह दिया दो की पावर जीरो, दो की पावर जीरो, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब एक होता है। अगर मैंने कह दिया तीन की पावर जीरो, इसका मतलब क्या होगा, एक होता। मैंने कह दिया निन्यानबे की पावर जीरो, इसका मतलब एक होता। मैंने कह दिया अपने नाम ललित की पावर जीरो, तो उसका मतलब भी क्या होगा, एक ही होगा। यानी कहने का मतलब अगर किसी चीज़ की पावर अगर जीरो है तो उसका मान कितना होता है, एक ही होता है। ये चीज़ मैंने आपको घातांक में भी बताई थी, ठीक है ना। तो बस इतनी चीज़ आप समझ लीजिए, तो बस इसका आंसर आ गया सर, इसका आंसर आ गया अगर आप इतनी चीज़ जानते हो तब फिर, ठीक है ना।
ये बात बिल्कुल क्लियर है भाई, कोई दिक्कत तो नहीं है। समझिए यहाँ पर क्या समझे सर, यहाँ पर समझो ये हमारा टेन इधर जाएगा तो बेस इधर वहाँ पहुँच जाएगा, तो हमारा क्या आ जाएगा, ये यहाँ पर क्या बच गया, ये यहाँ पर बच गया लॉग टू, ब्रैकेट में आपका बच गया लॉग फोर और ये बच गया एक्स, ठीक है ना, बराबर। अब ये दस, दस ट्रांसफ़र होकर ये बेस है ना, ये बेस है ना, तो यहाँ जाएगा तो दस की पावर जीरो, और दस की पावर जीरो का मतलब एक मान होता है। तो अभी बताया किसी की पावर जीरो तो उसका मान एक होता है, तो दस की पावर जीरो कहो सर या एक कहो, बात एक ही होती है, ठीक है ना। तो मैंने लिख दिया दस की पावर जीरो ऑब्लिक एक, ठीक है ना। दस की पावर जीरो का मान कितना होता है, एक होता है, तो आप यहाँ से समझ सकते हो, ठीक है ना भाई। अब देखो, अब इस टू को वहाँ पर ले जाएंगे, अब इस टू को वहाँ पर ले जाएंगे तो ये आ जाएगा आपका लॉग कितना बचा फोर, इसकी पावर आ गई आपकी x बराबर के, यहाँ पर एक तो यहाँ आ जाए एक और एक क्या आ जाएगा, ये दो, ये दो यहाँ आ जाएगा तो दो की पावर एक, दो की पावर कितनी आ जाएगी, एक आ जाएगी, ठीक है ना। दो की पावर एक और दो की पावर एक का मतलब दो ही तो होगा, दो की पावर एक का मतलब दो ही तो होगा, तो दो की पावर एक कहो या दो कहो, तो मैंने लिख दिया दो की पावर एक ऑब्लिक टू। मैंने दोनों कंडीशनों को एक साथ लिखा है तो कन्फ्यूज़न तो नहीं हो रही ना, दोनों कंडीशनों को एक साथ लिखा है, कन्फ्यूज़न नहीं होना, ठीक है ना। दो की पावर एक कहो या दो कहो, बात एक ही है, दस की पावर जीरो कहो या एक कहो, बात एक ही है। तो अब इस चार को ट्रांसफर करेंगे, एक्स का मान पता चल जाएगा सर। तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, एक्स बराबर दो की पावर एक का मतलब दो, और ये चार यहाँ चला जाएगा तो चार की पावर दो, चार की पावर दो का मतलब सोलह आपका आंसर। तो जितने भी साथियों का आंसर सोलह आ रहा था वो बिल्कुल राइट है, जितने भी साथियों का आंसर सोलह आ रहा था वो बिल्कुल क्या है सर, राइट है। वीडियो पसंद आने पर भाई वीडियो को आपको लाइक करना है, और पहली पहली बार चैनल पे आए हो तो चैनल को आपको सब्सक्राइब भी कर लेना है, ठीक है ना, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपको शेयर भी करना है, ठीक भाई ना। तो कितना आ गया, एक्स का मान सोलह आ गया, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट अगले कंसेप्ट पर पहुंचेंगे, अगले क्वेश्चन पे पहुंचेंगे, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है उसको भी हम लोग लगाएंगे, ठीक है ना भाई। चलो यहाँ तक की बात बिल्कुल क्लियर समझ में आ गई आपको कि नहीं आ गई। अगला क्वेश्चन जो होगा question number eight, question number eight, ठीक है ना भाई। कल से हम लोग एक नए चैप्टर की शुरुआत करेंगे, ठीक है ना। तो डेली आपको आठ बजे क्लास मिल रही है, तो आप डेली क्लास को अटेंड करिए। जब एक बार हमारा पूरा ये ख़त्म हो जाएगा मैथ, तो हम लोग एक्सपेक्टेड पेपर और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन यही सब हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर एट हमारा क्या कह रहा है वो बात समझिए। क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है लॉग टेन की पावर, लॉग टेन की पावर एक्स प्लस के वन, एक्स प्लस के वन बराबर है आपका लॉग कितने के, तो लॉग दस हज़ार के, लॉग दस हज़ार के।
तो x का मान बताओ, x का मान बताओ। देखिए आप लोग सोच रहे होगे सर आप इस टाइप के कईयों क्वेश्चन करा चुके हो, आप सोच रहे होगे सर आप इस टाइप के कईयों क्वेश्चन करा रहे हो। हमें पता है दोस्तों मैं इस टाइप के कई क्वेश्चन करा चुका हूँ। इसका मेन कारण पता है क्या है कि this type is the most important type. ये जो टाइप है बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा के दृष्टि से। ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, नब्बे परसेंट चांस है ऐसे क्वेश्चनों में से एक क्वेश्चन आपके पेपर में जरूर का जरूर देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना भाई। तो आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, बस आप निरंतर बने रहिए और चीज़ों को अच्छे से समझते रहिए, ठीक है ना भाई। तो इस क्वेश्चन को हम लोग लगाएंगे, कितना आंसर आएगा पहले आप लोग बताइए, पहले आप लोग बताइए सर। देखो हम बेस को इक्वल कर सकते हैं सर कि नहीं कर सकते हैं? बोलो सर मैं बेस को इक्वल कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकता हूँ सर। कैसे? देखो यहाँ पर मेरा आ जाएगा लॉग टेन की पावर x प्लस में वन, मैंने जैसे था वैसे लिख लिया। अब मैं दस हज़ार को अगर दस के रूप में तोड़ूंगा तो क्या होगा, दस दहम सौ, सौ दहम एक हज़ार और एक हज़ार दहम दस हज़ार, ठीक है ना भाई। देखो दस, दस दहम कितना होता है सौ, और सौ दहम कितना होता है एक हज़ार, एक हज़ार दहम कितना होगा दस हज़ार, यानी दस की पावर चार कह सकता हूँ इसको कि नहीं कह सकता हूँ? इसको मैं दस की पावर चार कह सकता हूँ, हाँ तो कह सकता हूँ, ठीक है ना, दस की पावर चार। तो यहाँ हमारा हो जाएगा लॉग दस की पावर चार। अब देखो यहाँ पर, यहाँ पर लॉग टेन और लॉग टेन हमारा कैंसिल हो गया, हो गया ना, log ten log ten cancel. छोड़ भी सकते हैं इनको, हम छोड़ सकते हैं, ये दोनों मिल गए, जाओ भैया मजे करो, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर क्या आ जाएगा, x plus one is equal to चार, तो x बराबर क्या आ जाएगा चार, और ये प्लस उधर तो जाएगा माइनस का वन, x बराबर कितना आएगा तीन आएगा। तो कहाँ प्रॉब्लम हो रही है, कहाँ दिक्कत हो रही, वो चीज़ आप समझो, ठीक है ना। चीज़ें आपके सामने हैं, समझ सकते हो कहाँ प्रॉब्लम है, आप खुद से देख सकते हो। क्या किया सर मैंने, बेसों को बराबर किया, तो बेस बराबर हो गए, तो बेस से बेस खत्म, बात खत्म। यहाँ पर x प्लस वन बराबर चार, तो x बराबर चार माइनस के वन, x बराबर का तीन आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। बिल्कुल सेम डिट्टो ऐसा क्वेश्चन मैं आपको दूंगा। अब नौ नंबर, उसको आप पहले लगाओगे, बस वहां पर क्या चेंज होगा, यूनिट चेंज होगा, बस यूनिट चेंज होगा, बाकी सब क्वेश्चन वही रहेगा, ठीक है ना, यूनिट चेंज है बस। तो जल्दी से नोट कीजिए, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा, नौ नंबर हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा। दस नंबर मैं आपको क्वेश्चन बताऊंगा, ठीक है ना, दस नंबर आपको मैं क्वेश्चन बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको आपको होमवर्क वाला क्वेश्चन बताऊंगा, फिर एक होमवर्क दूंगा, वो आपको करना है, ठीक है ना, वो आपको करना है। चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन।
क्वेश्चन नंबर आपका नाइन, ठीक है ना भाई। देखो क्वेश्चन नंबर नाइन है, नाइन क्या कह रहा है सर, उसकी भावनाओं को जरा समझ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है लॉग, ये है भाई लॉग छः की पावर तीन, छः की पावर तीन और इसकी पावर है आपकी कितनी, या हम लोग इसको ऐसे लिखते हैं छः की पावर तीन और इसकी होल पावर कितनी है एक्स प्लस के टू, एक्स प्लस के टू, और ये बराबर किसके है लॉग बारह सौ छियानबे के, लॉग बारह सौ छियानबे के। तो इस एक्स का मान बताइए, इस वाले एक्स का मान बताइए, इस वाले एक्स का आपको मान बताना है, ठीक है ना भाई। तो जल्दी से बताइए इस वाले का मान क्या आ जाएगा, इसका आंसर क्या आ जाएगा, ठीक बात ना। अब देखो सर समझते हैं, सर एक बात ज़रा बताओ, क्या मैं बारह सौ छियानबे को छः के रूप में तोड़ सकता हूँ? अरे सर ये तो बड़ी वैल्यू है, हम इसको कैसे बताएंगे। हाँ तो इसका एक चारा है, बारह सौ छियानबे के हम छः से डिवाइड करके देख लेते हैं कितनी बार जाता है, वो हमारा क्या आ जाएगा, पावर में आ जाएगा। छः दूनी बारह, छः कम छः, छः चाह के छत्तीस, ये आ गया छः त्रिक अट्ठारह, अट्ठारह दो बीस, एक इक्कीस, छः चाह के छत्तीस, छः चाह के छत्तीस आ गया, छः कम छः तो छः की पावर कितनी आ गई, चार आ गई, छः की पावर कितनी आ गई, चार आ गई। यानी हम बारह सौ छियानबे को छः की पावर चार कह सकते हैं, छः चाह के सोलह और छः चाह के छत्तीस, छक्का दो सौ सोलह, छक्का बारह सौ छियानबे। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सर कंसेप्ट क्या लग जाएगा, सर यहाँ पर कंसेप्ट आपका लग जाएगा लॉग। पावर के ऊपर पावर चढ़ी बैठी है, पावर के ऊपर पावर है, और जब पावर के ऊपर पावर होती है तो कौन सा फार्मूला लगता है, ए की पावर एम की power n is equal to क्या होता है, ए की कारण है कि आपके दिमाग में वो चीज़ें सेट हो जाएं। तो ये छः तीन से गुणा कराएंगे तो थ्री एक्स प्लस के तीन दूनी छः बराबर ये आपका हो जाएगा लॉग छः की पावर कितनी, चार, क्योंकि छः को मैंने चार बार तोड़ा, वन टू थ्री फोर, तो छः की पावर चार। अब ये log six log six cancel, ये आपका जाएगा थ्री एक्स प्लस के सिक्स बराबर के चार, तो थ्री एक्स बराबर के क्या आ जाएगा चार, ये छः प्लस में उधर जाएगा माइनस में छः, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा माइनस का बचा टू, यहाँ माइनस का टू, ये तीन बटे में गुणे में माइनस का टू बाई थ्री आपका आंसर, माइनस के टू बाई थ्री आपका आंसर आ जाएगा, माइनस के टू बाई थ्री आपका आंसर। जितने भी साथियों का माइनस का टू बाई थ्री आ रहा था वो बिल्कुल राइट है, ठीक है ना भाई। चलिए जल्दी से हम लोग कर लेते हैं अपना होमवर्क वाला क्वेश्चन, फिर एक क्वेश्चन होमवर्क दे देते हैं, वो आपको करके उसका जवाब कमेंट बॉक्स में बताना है।
ठीक है ना भाई। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कल से हम लोग एक नए चैप्टर की शुरुआत करेंगे नई ताजगी के साथ, ठीक। कल हमारा जो क्वेश्चन था, कल जो क्वेश्चन था होमवर्क वाला, वो था log three by two, log a three by two, ऐसा ही कुछ था, ठीक है ना, ऐसा ही कुछ था। लॉग थ्री बाई टू कह लीजिए, ए थ्री बाई टू कह लीजिए। तो यहाँ पर हमारा कंसेप्ट क्या लगता, ये सर डिवाइड में है तो लॉग थ्री माइनस के लॉग टू हो जाता, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि यहाँ पर फार्मूला कौन सा लगता, लॉग एम बटे लॉग एन, यही तो लगता ना, लॉग लॉग एम बटे लॉग का एन, ये आ गया आपका। अब लॉग थ्री की वैल्यू रख देते हैं यहाँ पर कितना, दशमलव चार सात सात एक माइनस लॉग टू की वैल्यू दशमलव तीन जीरो एक जीरो। यहाँ पर आप घटा लेते, एक से जीरो जाएगा तो एक बच जाएगा, एक से जीरो गया एक, सात से एक गया तो आपका आठ बच गया, सात से एक गया आठ, सात से जीरो जाएगा तो सात बचेगा, चार से तीन गया एक, दशमलव एक सात आठ एक आपका आंसर आ जाएगा। एक से जीरो गया एक, सात से एक गया तो सात से एक गया तो छः बच गया, सात से एक गया तो छः, दशमलव सत्रह इकसठ आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना भाई। सात से जीरो गया तो सात, चार से तीन गया तो एक। ये आपके होमवर्क का आंसर था, ये आपके होमवर्क का क्या था, आंसर था। और अब आज का होमवर्क आप लोग देख लीजिए क्या है आज का होमवर्क। होमवर्क जरूर देख लेना, होमवर्क देख लेना भाई, तभी आपको समझ में आएगा। मैंने कह दिया आपको लॉग, लॉग किसकी वैल्यू बताना है सर, लॉग मान लिया मैंने कह दिया लॉग पंद्रह की वैल्यू बताना आपको, लॉग पंद्रह की वैल्यू बताना आप, लॉग पंद्रह का मान बताओ। ये आपका होमवर्क है, ठीक है ना। एक और होमवर्क लिख लीजिए, ये पहला नंबर हो गया, ये दूसरा नंबर भी होमवर्क लिख लीजिए। मैंने कह दिया, जैसे यहाँ पर लिख दिया मैंने लॉग ग्यारह की पावर दो, मैंने लिख दिया लॉग ग्यारह की पावर दो और इसकी होल पावर मैंने लिख दिया टू एक्स प्लस के थ्री बराबर मैंने लिख दिया लॉग तेरह सौ इकतीस, लॉग ग्यारह की पावर दो की power two x plus three और यहाँ लिख दिया लॉग तेरह इकतीस। इन दोनों के आंसर दोस्तों आपको कहाँ बताना है, तो कमेंट बॉक्स में इन दोनों के आंसर बताना है, ठीक है ना। जितने भी साथी पहली बार वीडियो देख रहे थे वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जिनको नोटिफिकेशन नहीं मिलता वो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। HiFi Study 94 करके आपको टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाना है, वहाँ पर वीडियो शुरू होने से पहले आपको लिंक प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया तो उसे भी ज्वाइन करिए और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ठोक देना, जो भी कोई आपको सजेशन देना वो भी दे देना। मिलेंगे दोस्तों आपसे कल एक नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए सभी साथी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अच्छे से पढ़ाई करते रहें। गुड बाय, जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।